आज के Lecture में हम करेंगे Chapter 6 indices की एक्सरसाइज। पहला क्वेश्चन देखिए। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन करने से पहले Chapter 6 के indices की थ्योरी देख लीजिएगा। थ्योरी करने के बाद ही क्वेश्चन पे आइएगा। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, 5 की पावर 3, फिर उसके ऊपर भी पावर है। यहाँ पर क्या बताए थे, पावर के ऊपर पावर होती है तो क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई। तो यहाँ हो जाएगा 5 3 4 जा 12। फिर देखिए पावर यहाँ पर पावर के ऊपर पावर है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, minus two into five minus ten हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बेस क्या है, सेम है, और यहाँ बीच में मल्टीप्लाई होता है तो पावर ऐड हो जाती है। ये हमने देखा है ना, क्या होता है, ए की पावर अगर m है इंटू ए की पावर n है तो ए एम प्लस एन हो जाता है। यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, 5 12 प्लस माइनस टेन, यहाँ हो जाएगा 5 12 माइनस टेन, क्या आ जाएगा 5 2, और 5 2 जो क्या हो जाता है 25। ये हो गया आंसर। समझ में आ रहा है? ये यहाँ पर लगेगा और इसके बाद ये सॉल्व होकर के आ जाएगा 25। आ गया फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड देखिए, यहाँ पर भी पावर के ऊपर पावर, तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, क्या हो जाएगा seven minus two into four, four two जा एट इंटू, यहाँ देखिए थ्री फोर्टी थ्री है। अब यहाँ पर हम इसको क्या करते हैं, सेवन के फॉर्म में लिखते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सेवन है तो बेस यहाँ पर भी सेवन कर देंगे तभी कुछ काम बन पाएगा। उसके अगर यहाँ है थ्री फोर्टी थ्री तो इसका हम क्या करते हैं, पहले हम फैक्टर निकाल लेते हैं। तो थ्री फोर्टी थ्री का फैक्टर क्या होगा, सेवन फोर जो twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, six, seven nine sixty three, seven seven seven, क्या आ गया थ्री फोर्टी थ्री है हमारा सेवन का क्यूब। थ्री फोर्टी थ्री क्या है, सेवन का क्यूब है, तो यहाँ सेवन क्यूब, फिर बाहर क्या लगा है power, seven minus eight, power के ऊपर पावर तो मल्टीप्लाई सेवन, थ्री टू जो क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। यहाँ पर देखिए यही वाला लग जाएगा, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, क्या हो जाता है A M plus N, base same है, तो हो जाएगा seven minus eight plus six, ये हो जाएगा। फिर देखिए seven minus eight plus six क्या आएगा माइनस टू। यहाँ पर देखिए अगर पावर क्या हो जाए माइनस में होती है तो बेस रेसिप्रोकल हो जाता है, बेस नीचे आ जाएगा। अब पावर क्या हो जाती है प्लस में, तो यहाँ हो जाएगा सेवन की सेवन का स्क्वायर आ जाएगा फोर्टी नाइन। ये हो गया हमारा सेकंड का आंसर, ये हो गया फर्स्ट का हो गया। अब हम देखते हैं, देखिए थर्ड वाला क्वेश्चन, इसमें क्या है, पावर के ऊपर पावर, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, minus five into two minus ten divided by eight को हम क्या लिख सकते हैं, टू की पावर थ्री। टू का क्यूब क्या होता है, एट होता है। यहाँ क्या, क्या लिखेंगे, टू की पावर थ्री और ये लिखा है माइनस सिक्स। यहाँ टू है तो यहाँ पर भी देखिए फोर को क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। फोर की जगह हम क्या लिख देंगे, टू का स्क्वायर। ये हो गया। अब यहाँ पावर के ऊपर पावर क्या होगी, मल्टीप्लाई, तो two, two into ten twenty हो गया, divided by three, three into minus six क्या आ जाएगा, माइनस एटीन हो गया। यहाँ तक आया समझ में। फिर देखिए यहाँ पर बेस दोनों का सेम है और बीच में क्या है, डिवाइड, तो इसको इस तरीके से लिख लेते हैं। देखिए टू ये हो गया, नीचे क्या है टू माइनस एटीन, ये हो गया। और अगर ये हमारा किस फॉर्म में है, देखिए ए एम ए एन, तो इसको हम क्या लिखते हैं, ए एम माइनस एन। अगर हमारा बेस सेम है, बेस सेम है, डिवाइड में है तो माइनस हो जाएगा, बेस सेम हो, बेस सेम है, मल्टीप्लाई में है तो ऐड हो जाता है पावर। यहाँ क्या हो जाएगा, पावर क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी। टू माइनस ट्वेंटी माइनस, देखिए यहाँ पर क्या है माइनस, फिर यहाँ क्या लिखा हुआ है माइनस एटीन, ये हो गया, ये हो जाएगा टू माइनस माइनस प्लस, ये हो जाएगा two minus two, minus twenty plus eighteen क्या आएगा माइनस टू। फिर देखिए यहाँ पर क्या है, पावर क्या है, निगेटिव है। जब निगेटिव पावर होता है तो क्या हो जाता है, बेस हमारा रेसिप्रोकल हो जाएगा। ये बेस क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल में, तो वन अपॉन टू की पावर टू और ये आ जाएगा वन अपॉन फोर। ये हो गया हमारा आंसर। नोट कर लीजिए इसे। फिर हम फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं।
ये हो गया आंसर, नोट कर लिए। देखिए अब हम फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, 125 minus two by three, nine one by two लिखा हुआ है। देखिए ये हमने कब देखा, फ्रैक्शनल पावर क्या है, फ्रैक्शन में, और जब पावर क्या हो, फ्रैक्शन में हो, जैसे ये ऐसे लिखा हो फ्रैक्शन में, तो क्या हो जाता है, ए नीचे वाला है जो, देखिए फ्रैक्शन में हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले अंडर रूट लिखेंगे, अंडर रूट, ये जो एन है इसको कहाँ लिखेंगे, यहाँ पर, और ये एम को यहाँ पर लिखते हैं। ये हो जाएगा हमारा, यहाँ देखिए इस फॉर्म में है तो 125 क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, अंडर रूट में लिखेंगे। यहाँ नीचे डिनोमिनेटर में थ्री है तो यहाँ पर थ्री लिख देते हैं। ऊपर क्या है, यहाँ पर लिखा है माइनस, इसकी पावर क्या लिखी हुई है, माइनस टू, तो यहाँ पर लिख देते हैं क्या है, 125, पावर है माइनस टू, फिर इंटू नाइन है, क्या है यहाँ पर टू है। अब मतलब फ्रैक्शन में दिख जाए तो हमें अंडर रूट करना है, अंडर रूट कर दिए। जो डिनोमिनेटर में है उसको यहाँ पर लिखते हैं और जो न्यूमरेटर में है वो उसी की पावर में लिखते हैं। ये आ रहा है ना समझ में? अब देखिए यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, पावर क्या है, माइनस में, माइनस में है पावर तो क्या हो जाता है, बेस रेसिप्रोकल हो जाता है। ये बेस क्या हो जाएगा, one upon one twenty five का स्क्वायर इंटू ये हो जाएगा नाइन की पावर वन तो नाइन ही आएगा। ये हो गया। अब देखिए इसे करते हैं सॉल्व, यहाँ पर अंडर रूट है, ये हो गया 125 का स्क्वायर यानी 125 इंटू 125, ये हो गया। यहाँ पर क्या है, टू है और नाइन को क्या लिखेंगे, थ्री इंटू थ्री। यहाँ तक आ रहा है समझ में। फिर देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ बाहर थ्री है तो हमें क्या करना है, अंदर थ्री थ्री का पेयर बनाना है। यहाँ तो बन नहीं रहा है तो इसको हम क्या करते हैं, और फैक्टराइज करते हैं। 125 को हम लिखते हैं यहाँ पर क्या लिखेंगे हम? सिर्फ पहले 125 का देखते हैं तो क्या आ जाएगा, five into five into five five जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, ये हो गया। अब फिर हम क्या करेंगे, इसको भी लिखते हैं five into five into five, ये हो गया। यहाँ पर देखिए टू है तो क्या करेंगे, टू टू का पेयर बना लिए। अब इसमें से हमारा थ्री बाहर आ जाएगा। ये चीज़ आ रहा है समझ में? अब ये आ गया। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, थ्री थ्री का पेयर बनाएंगे। तो यहाँ थ्री थ्री का पेयर देखिए, यहाँ पर क्या ध्यान रखना है, ये सब डिनोमिनेटर में है, तो जब बाहर निकलेगा तो भी कहाँ रहेगा, डिनोमिनेटर में। ध्यान रखिएगा इसको। ऊपर वन के साथ कितना भी मल्टीप्लाई कर दें हमेशा क्या आएगा, वन ही आना है। तो यहाँ क्या है, ये पेयर बन गया, ये पेयर बन गया, ऊपर ये पेयर, ये पेयर। हमने इसे क्यों लिखा, क्योंकि हमें पेयर बनाना है थ्री थ्री का, और वन को हम कितना भी मल्टीप्लाई करें खुद से वन ही आना है। One into one into one into करेंगे क्या आएगा, सिर्फ वन आएगा, इसलिए हम इसको लिख रहे हैं। अब देखिए जब इसको सॉल्व करेंगे तो बाहर से वन चला गया, यहाँ से भी क्या वन आ गया, नीचे क्या आया फाइव, इसको यहाँ लिख दें, यहाँ से वन, ऊपर से वन, नीचे से क्या आया फाइव, यहाँ से आया, यहाँ से भी आया हमारा फाइव, यहाँ पर है थ्री, वन इंटू वन क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, five into five twenty five into three, ये क्या आ जाएगा three into one three upon twenty five. ये हो गया हमारा आंसर। आ गया समझ में? क्या किया है हमने, ये था फ्रैक्शन में तो इसको अंडर रूट कर लिए हैं। ये थ्री नाइन को लिखा हमने थ्री थ्री इंटू थ्री, यहाँ टू है इसलिए टू टू का पेयर बनाएंगे, थ्री बाहर आ गया। यहाँ थ्री है तो थ्री थ्री का पेयर बनाएंगे, तो हम इसको लिख लिए ये और ये, यहाँ थ्री थ्री का पेयर बन गया, ये बाहर आ गया और ये हमारा आंसर आ गया थ्री बाय ट्वेंटी फाइव। आ गया समझ में? इसे रफ कर देते हैं, फिर हम देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। हो गया ये।
देखिए यहाँ पर 27 की पावर n है, 3 की पावर है 2 माइनस थ्री एन। तो यहाँ 27 को हम क्या लिख सकते हैं, 3 की पावर 3। हम क्यों 3 लिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर 3 है, यहाँ 3 है। तो हम क्या करते हैं, जब दोनों मल्टीप्लाई में हो, डिवाइड में हो या कुछ भी हो, हम क्या करते हैं, उसका बेस सेम करने की कोशिश करते हैं। बेस क्या करते हैं, सेम करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ 3 है, देखते हैं यहाँ 3 क्या आ रहा है, तो हाँ देखिए 27 क्या है, 3 इंटू थ्री इंटू थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन क्या हो जाएगा, 3 का क्यूब हो गया, ये हो गया 27, 27 की पावर एन है। यहाँ पर 3 2 माइनस थ्री एन ये हो गया, पावर के ऊपर पावर तो क्या हो जाएगी, 3 into N three N into three two minus three N, ये आ गया। अब देखिए ये किस फॉर्म में लिख गया, a into a power m और एन है, क्या हो जाता है, ए एम प्लस एन। जब बेस हमारा सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, बेस सेम हो और बीच में मल्टीप्लाई हो तो ऐड हो जाती है, बेस सेम हो और वो डिवाइड में हो तो पावर माइनस हो जाती है। यहाँ क्या हो जाएगा, three three N plus two minus three N, ये हो जाएगा three N three N cancel, क्या बचा, 3 की पावर 2, थ्री थ्री जा नाइन, ये आ गया हमारा आंसर। समझ में आ रहा है। अब हम देखते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन। यहाँ पर क्या है, 8 का स्क्वायर है, यहाँ 9 माइनस थ्री है। तो देखिए 8 को क्या लिख सकते हैं हम, 2 की पावर 3 लिख सकते हैं। 8 को क्या लिख सकते हैं हम, क्या करते हैं, जितना स्मॉल हम लिख सकते हैं उतना स्मॉल हम लिखने की कोशिश करते हैं। तो 8 को हम लिख सकते हैं 2 की पावर 3, और ये यहाँ क्या लिखा है, 8 का स्क्वायर लिखा है। फिर अपॉन में क्या है, 9 को क्या लिख सकते हैं, 3 का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 3 का स्क्वायर, पावर क्या है, माइनस थ्री में है। फिर इन दोनों के ऊपर भी एक पावर लगी हुई है वन बाय सिक्स की। फिर देखिए इसे सॉल्व करते हैं, पावर के ऊपर पावर यानी थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, three two into minus three minus six, यहाँ पर देखिए वन अपॉन सिक्स है। आ रहा है समझ में। यहाँ से देखिए सबसे पहले हम देखते हैं नीचे क्या है, पावर क्या है, निगेटिव है। जब निगेटिव होता है तो क्या करते हैं हम, रेसिप्रोकल करते हैं। यहाँ पर क्या है, या आप ऐसे कर लीजिए, देखिए, या हम क्या कर सकते हैं, अगर ये इस फॉर्म में लिखा हो, जैसे ए एम लिखा हो या ए बाय बी लिखा हो, बाहर क्या हो, एम, तो क्या करते हैं, ए की पावर एम भी हो जाएगा और बी की पावर भी एम हो जाएगा। उसी फॉर्म में लिखा है, देखिए यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, बाहर कुछ पावर है, तो क्या करेंगे, यही पावर इसकी भी हो जाएगी, यही पावर इसकी भी हो जाएगी। तो क्या हो जाएगा, टू सिक्स की पावर क्या है, one by six upon three minus six है, इसकी पावर क्या है, वन बाय सिक्स, दोनों की पावर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो two power into power, power के ऊपर पावर लगी है तो क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई। तो six into one by six क्या आएगा, ये, ये three minus six into one by six, six six cancel, six six cancel, क्या आया यहाँ पर टू, यहाँ पर क्या आया थ्री की पावर माइनस वन आ गया। यह समझ में आ रहा है ना यहाँ तक। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ टू है, थ्री क्या है, माइनस में है, माइनस में है तो क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल। यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, टू इंटू, इसको इधर लिख देते हैं, ये हो गया आपका फिफ्थ वाला। यहाँ लिखा हुआ है टू बाय थ्री की पावर माइनस वन, ये टू लिखा हुआ है इंटू वन बाय थ्री की पावर माइनस वन लिखा हुआ है। यहाँ यही लिखा हुआ है ना, टू इंटू वन टू और नीचे ये हो गया। अब देखिए ये तो टू हो गया इंटू, यहाँ पर क्या है, रेसिप्रोकल, सॉरी निगेटिव है तो क्या करेंगे हम, रेसिप्रोकल कर देंगे, तो रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, वन अपॉन थ्री है, क्या लिखा है, वन बाय थ्री, तो ये ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा थ्री, माइनस में है तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। यही चीज होता है ना, अगर देखिए टू माइनस वन है तो क्या हो जाता है, वन बाय टू हो जाएगा और ये पावर प्लस में हो जाएगी। लेकिन यहीं पर अगर ये माइनस होगा तो ये बन जाएगा। तो यहाँ पर ये फॉर्म में लिखा है, ये कैसे हो जाएगा, थ्री की पावर वन और टू इंटू थ्री क्या आ जाएगा, सिक्स, सिक्स हो जाएगा हमारा आंसर। आ गया समझ में, नोट कर लीजिए। फिर हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन के पार्ट्स।
देखिए क्वेश्चन टू नोट कर लिए हैं। अब इसका हम फर्स्ट पार्ट देखते हैं। ये क्या है? थर्टी सिक्स की थर्टी सिक्स ए की पावर एट है, फिर ब्रैकेट लगा है, बाहर है माइनस वन बाय टू, फिर ब्रैकेट वन टू फाइव ए की पावर फिफ्टीन, बाहर लगा है वन बाय थ्री। देखिए हम यहाँ पर थर्टी सिक्स को क्या लिख सकते हैं? सिक्स का स्क्वायर है ये। थर्टी सिक्स क्या है? सिक्स का स्क्वायर है। और ये क्या है? ए फोर किसका स्क्वायर है? ये ए एट लिखा हुआ है ना, ए एट लिखा हुआ, तो ए एट को हम क्या लिख सकते हैं? ए फोर का स्क्वायर ये लिख सकते हैं। फोर टू जा एट हो जाएगा। ये चीज आ रहा है समझ में? ये हो गया। देखिए इसके ऊपर भी पावर है माइनस वन बाय टू। फिर यहाँ देखिए वन ट्वेंटी फाइव किसका है? फाइव का क्यूब है ये, तो हम लिखेंगे फाइव का क्यूब, फिर ब्रैकेट लगाएंगे ए है, यहाँ पर क्या है? फाइव थ्री, देखिए फाइव थ्री जो फिफ्टीन आ गया। फिर ये पावर लगाएंगे, ये चीज हो गया। देखिए यहाँ पर अब क्या होगा, ये हो गया सिक्स का स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर, यानी किस फॉर्म में लिखा है? ए की पावर एम इंटू ए की बी की पावर भी एम। जब पावर सेम होती है और ये मल्टीप्लाई में, तो कैसे लिखते हैं इसको? ए इंटू बी की पावर एम। समझ में आ रहा है ना? ये क्या हो जाएगा? ए की पावर एम और बी की पावर एम। यहाँ देखिए पावर सेम है तो इसको क्या लिखेंगे? इसको हम लिख देंगे सिक्स ए फोर की पावर क्या है? टू है। ये चीज आ रहा है समझ में? इसकी पावर सिक्स की पावर भी टू और इसकी पावर भी टू। अब यहाँ पर देखते हैं ये क्या है? फाइव की पावर थ्री, ए फाइव की पावर भी थ्री, पावर सेम है, सेम है तो हम ऐसे लिख सकते हैं, यानी फाइव ए की पावर फाइव का क्यूब और ये है वन बाय थ्री। आ गया समझ में? फिर देखिए यहाँ पर करेंगे पावर क्या हो जाएंगे? पावर के ऊपर पावर यानी मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स ए फोर की पावर टू इंटू ये क्या है? माइनस वन बाय टू। फिर ये है फाइव ए फाइव की power three into one by three, three three cancel, two two cancel, क्या बचा? सिक्स ए फोर की power minus one, five A five की पावर वन।
अब देखिए यहाँ पर पावर क्या है सिक्स ए फोर की, निगेटिव है, निगेटिव है तो क्या हो जाएगा ये रेसिप्रोकल में। तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, ये तो लिखा जाएगा यहाँ पर, इसको ऊपर लिख दें फाइव ए फाइव, इसकी पावर वन है तो वही नंबर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए माइनस में है, निगेटिव है, तो क्या हो जाता है रेसिप्रोकल में, ये हो जाएगा रेसिप्रोकल में, यानी one by six A four की पावर वन, और इसकी पावर वन है यानी वही नंबर रहेगा। ये हो गया। अब देखिए ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई ये हो गया, नीचे नीचे का मल्टीप्लाई, ये आ रहा है समझ में। अब यहाँ पर देखिए ये हो गया फाइव बाय सिक्स। अब यहाँ ए और ए देखिए सेम है, यानी बेस सेम है, और ये कैसे है डिवाइड में, ये है ऐसे ए एम और ए एन, क्या हो जाता है ए एम माइनस एन। अगर बेस सेम हो और वो डिवाइड में हो तो पावर माइनस हो जाती है। यहाँ क्या हो जाएगा ए फाइव माइनस फोर, ये हो गया, क्या आ जाएगा five by six A, five minus four one आ जाएगा। यहाँ पे आ गया five by six A. Note कर लीजिए, फिर हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए, थर्टी टू ए, ए की power minus ten, one by five, three forty three A की power twelve, one by three. यहाँ पर भी देखिए क्या करेंगे, थर्टी टू को क्या लिख सकते हैं हम, सबसे स्मॉलेस्ट में करके देखते हैं, तो ये है टू की पावर फाइव। देखिए two into two into two into two, two two जा फोर, टू जा एट, टू सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू, थर्टी टू क्या है, टू की पावर फाइव है। ए क्या हो जाएगा, अब ये देखिए यहाँ पर माइनस टेन लिखा हुआ, तो क्या लिख सकते हैं, माइनस टू की पावर फाइव। तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू फाइव जा टेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू फाइव जा टेन, यही लिखा हुआ यहाँ तक आ गया। फिर यहाँ क्या करेंगे, वन बाय फाइव लिखेंगे। फिर three forty three, three forty three किसका है, थ्री सॉरी सेवन, सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन सेवन जा क्या हो जाता है, थ्री फोर्टी थ्री। तो ये क्या है, सेवन का क्यूब है। ए क्या हो जाएगा, फोर, ये हो जाएगा ए फोर और यहाँ है थ्री, तो फोर थ्री जो ट्वेल्व, ये आ गया, ठीक है। यहाँ हो जाएगा वन बाय थ्री। अब क्या करेंगे, देखिए बेस अलग है लेकिन पावर सेम है। अब पावर सेम है तो क्या हो जाता है, यहाँ पर ये देखिए अगर ऐसे हूँ तो क्या करेंगे, ए सॉरी यहाँ अगर ऐसे हो पावर सेम हो तो ए इंटू बी दोनों को हम ऐसे लिख सकते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा टू ए और दोनों की पावर क्या है फाइव और बाहर लगा हुआ है वन बाय फाइव, फिर सेवन ए फोर दोनों की पावर क्या है थ्री, यहाँ हो जाएगा वन बाय थ्री। अब देखिए पावर है, power bracket power, power bracket power, यानी पावर के ऊपर पावर है तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये हो गया टू ए माइनस टू, यहाँ क्या है five into one by five, फिर है यहाँ seven A four three into one by three, three three cancel, five five cancel, क्या आ गया टू ए माइनस टू की पावर क्या है वन, सेवन ए फोर की पावर क्या है वन, यानी वन वन है, यानी यहाँ क्या हो जाएगा वही नंबर रहेगा, ब्रैकेट ब्रैकेट है यानी मल्टीप्लाई में है, तो टू सेवन से क्या हो जाएगा फोर्टीन, यहाँ भी माइनस वो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर बेस क्या है, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगी ऐड हो जाएंगी। यहाँ क्या हो जाएगा fourteen A minus two plus four, minus two plus four क्या आ जाएगा टू, और ये हो जाएगा हमारा answer fourteen A square. Note कर लीजिए। फिर हम थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ थर्ड, फोर और फिफ्थ क्वेश्चन नोट हो गया। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ क्या लिखा हुआ है एट्टी वन ए एट की power minus three by four, eight A fifteen की पावर टू बाय थ्री लिखी हुई है। देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, यहाँ एट्टी वन है, एट्टी वन किसका ये होता है थ्री की power four, three into three into three into three, three three जे नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन थ्री जे एट्टी वन, ये क्या हो जाएगा थ्री की पावर फोर, ये क्या हो जाएगा ए टू की पावर फोर। समझ में आ रहा है हम यहाँ फोर ही क्यों कर रहे हैं, हम नाइन का स्क्वायर भी कर सकते हैं, लेकिन देखिए बाहर क्या है डिनोमिनेटर में फोर है, हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जब पावर मल्टीप्लाई हो तो नीचे का ये कट जाए, पावर क्या हो, जब मल्टीप्लाई हो तो नीचे ये कट जाए, इसलिए हम यहाँ क्या कर रहे हैं, फोर के फॉर्म में लिख रहे हैं। यहाँ क्या हो गया, माइनस थ्री बाय फोर। फिर देखिए एट, अब देखिए यहाँ पर एट को क्या लिखेंगे, टू का क्यूब, क्योंकि थ्री है इसलिए टू का क्यूब। ये क्या करेंगे, फाइव का क्यूब, ए की पावर फाइव का क्यूब हो गया, यहाँ बचा टू बाय थ्री। फिर क्या करेंगे, ये क्या हो जाएगा, ए एम हो और ए ए एम हो और बी एम हो, पावर सेम हो, बेस अलग अलग हो तो क्या हो जाता है, ए इंटू बी की पावर एम। यहाँ हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर की पावर फोर, यहाँ है ये, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, टू ए की पावर फाइव क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। यहाँ क्या हो जाएगा, टू की power, sorry two by three. Power bracket power, power bracket power, यानी पावर के ऊपर पावर लगा हुआ है, तो पावर्स क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई। तो यहाँ हो जाएगा थ्री ए की power two, four into minus three by four, फिर यहाँ पर टू ए की power five, three into two by three, three three cut गया, फोर फोर कट गया, यहाँ क्या बचा, थ्री ए स्क्वायर की पावर माइनस थ्री, यहाँ क्या बचा, टू ए की पावर फाइव और ये स्क्वायर। इसको जब सॉल्व करेंगे क्या आएगा, यहाँ पर और देखिए पावर क्या है, निगेटिव है, निगेटिव इंडेक्स दिया है, तो क्या करते हैं हम, रेसिप्रोकल हो जाएगा। ये लिखेंगे यहाँ पर, ये है टू ए फाइव, ये हो गया टू, ये क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल में, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, माइनस लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ क्या होगा रेसिप्रोकल में, तो ये नीचे चला जाएगा। समझ में आ रहा है ना, इस तरह लिखा हुआ है ये ऐसे। फिर क्या करेंगे, यहाँ माइनस है तो क्या हो जाएगा, टू ए फाइव रेसिप्रोकल नीचे आ जाएगा और पावर प्लस हो जाएगी। फिर करेंगे यहाँ पर two A five, two A five की पावर टू, ये क्या हो गया, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई, नीचे नीचे, तो ये हो गया। जब इसको करेंगे तो टू टू जा फोर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ स्क्वायर है। ये चीज़ समझ में आ रहा है ना, क्योंकि ये देखिए ए और बी दोनों का स्क्वायर होता है तो क्या हो जाता है, इसकी भी पावर और इसकी भी पावर टू। यहाँ पर भी टू की पावर टू यानी फोर हो जाएगा और इसकी पावर भी टू यानी फाइव टू जा टेन आ जाएगा। फिर यहाँ थ्री की पावर थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, एक टू इंटू थ्री तो आ जाएगा ए की पावर सिक्स। यहाँ भी ए, यहाँ पर भी ए, क्या हो जाएगा, दोनों का बेस सेम है और वो डिवाइड में है तो पावर क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी। पावर हो जाएगा टेन माइनस सिक्स यानी क्या हो जाएगा फोर। ये हो जाएगा हमारा आंसर। समझ में आ रहा है? नोट करिए। फिर हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। यहाँ देखिए टू होगा, सेवन नहीं, यहाँ क्या होगा ट्वेंटी सेवन हो गया ये। अब हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फोर्टी नाइन ए की power minus eight, twenty five B की पावर सिक्स, उसकी भी पावर क्या है माइनस वन बाय टू है। देखिए ये क्या है, सेवन का स्क्वायर, ये क्या है, ये है इसका स्क्वायर, ए माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा A minus eight, minus four into two minus eight हो जाएगा। ये हो गया। नीचे क्या है फाइव का स्क्वायर, ये बी क्या हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, ये हो गया माइनस वन बाय टू। अब ऊपर क्या आ जाएगा सेवन ए माइनस फोर का टू हो जाएगा, नीचे पावर पावर सेम है तो यहाँ पर ये हो जाएगा, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, जैसे ए की पावर एम हो और बी की पावर एम हो तो क्या हो जाता है ए बाय बी और ये पावर हो जाएगी एम। उसी तरीके से पावर सेम है, बेस अलग-अलग है, तो क्या हो जाएगा seven A minus four upon five B cube, यहाँ हो जाएगा स्क्वायर और ये है टू, टू कैंसिल, क्या आ गया सेवन, इसको इधर लिख देते हैं, क्या आया seven A minus four upon five B cube, उसकी भी पावर क्या है माइनस में है, माइनस में है तो क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल हो जाएगा, जो ऊपर है वो नीचे, जो नीचे है वो ऊपर, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा तो फाइव ये ऊपर चला गया और ये नीचे आ गया। अब इसकी पावर क्या हो जाएगी प्लस में हो जाएगी, जब निगेटिव होता है क्या हो जाता है, नंबर रेसिप्रोकल हो जाते हैं, उसकी पावर प्लस में हो जाती है। ये चीज़ समझ में आ रहा है ना, आ रहा है ये। अब देखिए five b cube seven, a क्या है, माइनस में, ए की पावर क्या है, माइनस फोर है, तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, नीचे है कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा और पावर प्लस में हो जाएगी। ये हो जाएगा हमारा आंसर। ये वाला समझ में आ रहा है ना निगेटिव वाला। अगर निगेटिव होता है तो क्या हो जाता है, रेसिप्रोकल, इसका रेसिप्रोकल हो गया, नीचे था ऊपर चला गया, पावर क्या हो जाती है, प्लस में। समझ में आ गया फोर्थ क्वेश्चन। अब हम देखते हैं फिफ्थ वाला। इसमें क्या लिखा है, माइनस ट्वेंटी सेवन ए की power nine two by three. Twenty seven हमारा किसका क्यूब है, थ्री का। यहाँ पर लिखेंगे थ्री माइनस थ्री का cube, three three minus three into minus three into minus three क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन। ये हो जाएगा थ्री की पावर थ्री, ये है टू बाय थ्री, ये आ गया। अब पावर क्या है, सेम है, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, ये हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, पावर ब्रैकेट पावर, यानी पावर के ऊपर पावर लिखी हुई है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में ये हो गया, ये ये कैंसिल, क्या बचा यहाँ से, माइनस थ्री ए क्यूब का स्क्वायर लिखा है। जब यहाँ पर ऐसे हो तो क्या हो जाता है, देखिए, यानी माइनस थ्री का भी स्क्वायर और ए थ्री का भी स्क्वायर हो गया, तो क्या हो गया, माइनस थ्री का स्क्वायर इंटू ए थ्री का भी स्क्वायर, माइनस थ्री का स्क्वायर क्या आएगा, नाइन, और यहाँ पावर ऐड हो जाएगी थ्री टू जा सिक्स, ए की पावर सिक्स, ये हो जाएगा हमारा आंसर। नोट कर लीजिए। फिर हम सिक्स, सेवेंथ और एट क्वेश्चन नोट कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नोट हो गया। अब हम देखते हैं यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, eighty one A minus two into minus one by two, A B की पावर माइनस टू है। इसको हम क्या लिखते हैं, एट्टी वन हो जाएगा नाइन का स्क्वायर, ये क्या है माइनस वन का square, minus one into two क्या आ जाएगा माइनस टू, ये लिखा हुआ है माइनस वन बाय टू। फिर यहाँ पर है ए बी की पावर माइनस टू, यहाँ क्या करेंगे देखिए ये लिखा हुआ है नाइन ए माइनस वन का स्क्वायर, पावर सेम है तो क्या हो जाता है, हम इस तरीके से लिख देते हैं। यहाँ नाइन का टू, नाइन की पावर टू और ए माइनस वन की पावर टू। अब यहाँ पर क्या है, बाहर लगा हुआ है ये ए बी माइनस टू। फिर देखिए पावर ब्रैकेट पावर, यानी पावर के ऊपर पावर है तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में nine A minus one two into minus one by two A B, ये हो जाएगा। ये ये कैंसिल, क्या बचा नाइन, ये माइनस और ए बी माइनस में, यहाँ पर ये माइनस में ये माइनस में। क्या है, अगर हमें पावर माइनस में मिल जाए, निगेटिव मिल जाए तो क्या हो जाता है, रेसिप्रोकल हो जाता है। तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब नीचे लिख जाएगा। नीचे कैसे लिखेंगे, वन अपॉन नाइन ए की पावर माइनस वन, ये भी नीचे हो जाएगा, ऊपर है ना अभी नीचे हो जाएगा तो क्या हो जाएगा वन अपॉन ए बी की पावर टू। अब पावर क्या होती है, प्लस में हो जाती है, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस में था, आपके हो गया प्लस। इसको सॉल्व करेंगे आ जाएगा वन, ये हो गया, ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, ये लिख गया। फिर क्या करेंगे देखिए, ए इंटू सॉरी ए की पावर माइनस वन, ए की पावर टू, दोनों क्या है मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई में है, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगा। यहाँ one upon nine minus one plus two क्या आ जाएगा nine A two minus one one, यहाँ ये आ जाएगा हमारा आंसर। क्या आ गया answer, one upon nine A B square. आ गया समझ में, नोट करिए। फिर हम ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है यहाँ, A minus one by four dot A seven by eight. यहाँ डॉट का मतलब क्या हो गया, मल्टीप्लाई में है, ये मल्टीप्लाई ये। देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, को लिख लेते हैं minus one by four into A की पावर सेवन बाय एट, ये हो गया। यहाँ पर ये किस फॉर्म में लिखा हुआ है, ऐसे ए एम। देखिए अगर ये ऐसे हो ए एम बाय एन तो क्या हो जाता है, एन बाहर हो जाएगा, ए की पावर एम। अब यहाँ पर ये दिया हुआ है, हमें इस तरीके से बनाना है, तो ए की पावर एम ठीक है, ये लिखा है। ये जो होता है ये क्या हो जाता है डिनोमिनेटर में, तो थ्री वन जो थ्री, थ्री टू जो सिक्स हो गया। ये क्या हो गया A minus one by four into A seven by eight.
यहाँ ये डिवाइड में क्या है, ए वन बाय टू है। अब देखिए अगर कोई भी चीज नीचे है या रेसिप्रोकल में, इसको देखिए क्या लिख सकते हैं, पहले यहाँ देखिए हम वन बाय टू ऐसे लिखा हुआ हो तो हम क्या लिख सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ क्या है, पावर माइनस में है, निगेटिव है, निगेटिव है तो रेसिप्रोकल, और रेसिप्रोकल है तो निगेटिव बना सकते हैं। यहाँ क्या है, डिनोमिनेटर में रेसिप्रोकल है तो ये ऊपर जाएगा, क्या हो जाएगा, पावर इसकी माइनस हो जाएगी। ये चीज़ समझ में आ रहा है। अगर ये दिया हो तो ये लिख सकते हैं, ये दिया हो तो ये लिख सकते हैं। ये है हमारा, इसको क्या लिख सकते हैं हम, a minus one by four into a seven by eight into a minus one by two, ये लिख सकते हैं। अब देखिए सब यहाँ सबका बेस सेम है और सब मल्टीप्लाई में, तो पावर क्या हो जाएंगी, सब ऐड हो जाएंगी। A minus one by four plus seven by eight minus one by two, ये हो जाएगा, ये हो गया। यहाँ पर एलसीएम क्या आ जाएगा, eight minus two plus seven minus four. इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ माइनस सिक्स आ जाएगा, सेवन माइनस सिक्स वन, यहाँ आ जाएगा ए वन बाय एट। ये हो गया हमारा आंसर। समझ में आ रहा है, नोट कर लीजिए। फिर हम एट क्वेश्चन देखते हैं। हो गया ये। देखिए यहाँ पर क्या है, थ्री की power two n minus one, nine की पावर वन माइनस एन है। यहाँ पर three two n minus one, ये नाइन को क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर टू ये लिख सकते हैं, और इसकी भी पावर क्या है, वन माइनस एन है। पावर के ऊपर पावर तो क्या हो जाएंगी, पावर्स मल्टीप्लाई में हो जाएंगी, two into one minus n. अब देखिए बेस हमारा सेम में सेम है और बीच में मल्टीप्लाई है तो पावर क्या हो जाएंगी, प्लस हो जाएंगी। यहाँ हो जाएगा three two n minus one plus two, ये हो जाएगा two n, two n two n cancel, minus one plus two क्या आएगा, वन आ जाएगा, और थ्री की पावर वन यानी आंसर क्या आ गया हमारा, थ्री आ गया। नोट कर लीजिए। फिर हम देखते हैं नाइन, टेन और इलेवेंथ क्वेश्चन। हो गया ये।
नाइन्थ क्वेश्चन है five one by two into five seven by two upon twenty five की power three by two. Tenth question है twenty seven one upon twenty five one by three into three by two divide में है टू बाय फाइव की पावर थ्री, ये है। ये देखिए यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन देखते हैं नाइन्थ वाला। यहाँ पर क्या है, फाइव की power one by two, five की पावर सेवन बाय टू लिखा हुआ है। यहाँ क्या करेंगे, फाइव बेस सेम है, यहाँ मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएंगी, पावर्स ऐड हो जाएंगी। One by two plus seven by two हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ट्वेंटी फाइव क्या है, फाइव का स्क्वायर है, तो फाइव का स्क्वायर और three by two, power into power तो क्या हो जाएगा, पावर के ऊपर पावर यहाँ क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, और टू टू कैंसिल क्या आ जाएगी पावर, फाइव की पावर आ जाएगी थ्री। इसको सॉल्व करेंगे क्या आ जाएगा, फाइव सेवन प्लस एट और ये टू, टू की फोर हो गया, नीचे है थ्री, ऊपर है फाइव की पावर फोर, नीचे है फाइव की पावर थ्री। बेस हमारा सेम है और वो डिवाइड में है तो पावर क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी। यहाँ हो जाएगा फाइव फोर माइनस थ्री आ जाएगा फाइव की पावर वन, यानी फाइव हो जाएगा हमारा आंसर। आ गया समझ में? देखिए अब टेंथ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्या है, twenty seven upon one twenty five. Twenty seven क्या है, थ्री का क्यूब है, ये हो गया। ये है फाइव का क्यूब, ये है। यहाँ पर देखिए ब्रैकेट लगा हुआ है, फिर यहाँ पर है थ्री बाय टू और यहाँ क्या है, यहाँ क्या है माइनस में है। जब माइनस में पावर होती है नंबर क्या हो जाते हैं रेसिप्रोकल और पावर प्लस में हो जाएगी। माइनस है यानी रेसिप्रोकल कर दें, ये हो जाएगा टू बाय थ्री और पावर क्या हो जाएगी प्लस में। फिर यहाँ क्या लगा हुआ है डिवाइड टू बाय फाइव और यहाँ क्या है थ्री, ये हो गया। फिर देखिए यहाँ पर थ्री, यहाँ पर थ्री, तो यहाँ इसको ऐसे लिख सकते हैं पावर ब्रैकेट पावर, यानी पावर के ऊपर पावर है तो यहाँ क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये थ्री थ्री क्या हो जाएगा ऐसे लिखा हुआ है, थ्री थ्री क्या हो गया कैंसिल, यहाँ ये मल्टीप्लाई टू टू जा क्या हो जाएगा, इसको खोल देंगे तो टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन डिवाइडेड बाय टू टू जा फोर टू जा एट, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, ये हो गया। यहाँ तक आ रहा है समझ में?
फिर देखिए यहाँ टू के यहाँ हो जाएगा थ्री बाय फाइव इंटू ये ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो फोर बाय नाइन। अब देखिए डिवाइड है, जब डिवाइड हो हमें वो मल्टीप्लाई में करना हो तो नंबर रेसिप्रोकल हो जाते हैं। डिवाइड है, मल्टीप्लाई में लिखना हो तो नंबर रेसिप्रोकल हो जाएंगे, तो मल्टीप्लाई ये हो जाएगा one twenty five upon eight. ये चीज़ पता था ना, अगर डिवाइड होता है हमें मल्टीप्लाई में लिखना है तो नंबर रेसिप्रोकल हो जाते हैं। अब देखिए फोर टू जा एट कट गया, यहाँ क्या हो गया one twenty five, three by five into one twenty five into one क्या आएगा वन ट्वेंटी फाइव, नीचे नाइन टू जा एटीन, थ्री सिक्स जा फाइव, टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। क्या आ गया यहाँ से twenty five by six. Answer क्या है twenty five by six. Tenth question भी आ गया हमारा। इसको देखिए और क्या लिख सकते हैं, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर और वन, ये भी सही है और ये भी सही है। यहाँ से हमारा टेंथ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। टू का टेंथ पार्ट है ये। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में थ्री क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching this lecture.